ओके सो फाइनली गाइज यहाँ पर हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Realme 7 Pro के बारे में। और मैं आपको बता दूं कि Realme 7 Pro series से ही Realme अब बजट सेंट्रिक सीरीज में भी 5G device को लॉन्च करने जा रही है। और ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि फाइनली यहाँ पर टीना लिस्टिंग के अकॉर्डिंग Redmi ने यह कंफर्म कर दिया कि Redmi की Note 10 सीरीज में आपको 5G की कनेक्टिविटी देखने को मिलने वाली है। और जैसा कि आपको पता है कि Realme सेम वही ट्रेडिशन को फॉलो करती है जो कि हमें Redmi के स्मार्टफोन्स में देखने को मिलते हैं। तो इससे तो ये डेफिनेटली पता लग चुका है हमें कि आपको Realme की 7 सीरीज में भी 5G की कनेक्टिविटी देखने को मिलने वाली है। और आप में से जितने लोग भी समझदार होंगे आप इस बात को अच्छे से समझ पाएंगे। और आप में से जितने लोग भी अगर मेरी बात को नहीं समझ पा रहे होंगे या फिर आपको ऐसा लगता है कि मैं इस वीडियो में कुछ गलत इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, तो आप प्लीज़ इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। बट अगर आपको जानना है कि Realme 7 Pro में स्पेशली क्या कुछ देखने को मिलेगा और आपको ये डिवाइस कब तक और कितने प्राइस में देखने को मिलने वाला है, तो इस वीडियो पे अंत तक बने रहें। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे इस डिवाइस की परफॉर्मेंस से, क्योंकि दोस्तों इस डिवाइस का जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही मेन फैक्टर होने वाला है इस डिवाइस को लेकर। क्योंकि यहाँ पर जो Realme 7 Pro होने वाली है उसमें आपको MediaTek के Dimensity 1000 या फिर Dimensity 800 प्लस का पावरफुल चिपसेट देखने को मिलेगा। और जैसा कि Redmi की Note 10 सीरीज में MediaTek Dimensity 800 का चिपसेट देखने को मिलने वाला है, तो यहाँ पर Realme भी उसी ट्रेडिशन को फॉलो करेगी और आपको सेम वही डुअल मोड 5G की कनेक्टिविटी के साथ एक पावरफुल प्रोसेसर ऑफर करने वाली है, जिसमें कि आपको बहुत सारे इंटरेस्टिंग फीचर्स देखने को मिलेंगे और परफॉर्मेंस तो काफ़ी बेहतरीन होने ही वाला है। उसके साथ ही अगर बात करें दोस्तों इस डिवाइस की बैटरी की, तो इस डिवाइस के अंदर इस बार आपको 5000 mAh की पावरफुल बैटरी देखने को मिल सकती है, जिसमें कि डेफिनेटली आपको इस बार 30 वॉट से ऊपर का ही चार्जिंग स्पीड देखने को मिल सकता है। एंड उसके साथ ही दोस्तों अब फाइनली बात करें अगर Realme की कैमरे के बारे में, तो कैमरा डिपार्टमेंट में Realme ऑलवेज बहुत ही अच्छा काम करती है। तो इस बार Realme की 7 Pro में शायद से 64 मेगापिक्सल्स का Sony IMX 686 का सेंसर देखने को मिल सकता है, जो कि क्वाड रियर कैमरे के सपोर्ट के साथ आ सकता है। और साथ ही में अगर बात करें एडिशनल कैमरे की, तो आपको एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, एक माइक्रो लेंस और एक डेप्थ सेंसर का सपोर्ट आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगा। साथ ही में अगर बात करें इस डिवाइस की बिल्ड और डिजाइनिंग की, तो Realme 6 सीरीज के जैसे ही आपको Realme 7 सीरीज में भी काफ़ी सिमिलर डिज़ाइन देखने को मिलेगा, क्योंकि कॉस्ट कटिंग करने के लिए Realme अब अपने डिज़ाइन को चेंज तो नहीं करने वाली है। और जैसा कि आपको पता ही है कि Realme 3 सीरीज से ही हमें Realme की तरफ से वही सेम डिज़ाइन देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर Realme X50 Pro जो कि चाइना में बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाला है, उसमें भी वही सेम डिज़ाइन Realme ऑफर कर रही है। तो डिज़ाइन के मामले में मुझे नहीं लगता कि कोई भी चेंजेस देखने को मिलेगी, बट डेफिनेटली यहाँ पर आपको कैमरा और परफॉर्मेंस बहुत ही बेहतरीन देखने को मिलेगा। अगर फ्रंट साइड की हम बात करें तो इस डिवाइस के अंदर आपको 6.67 इंच का एक फुल एच डी प्लस का I P S L C D panel देखने को मिल जाएगा। और अगर सेल्फी कैमरे की बात करें तो इस डिवाइस के अंदर आपको 16 प्लस 5 मेगा का डुअल सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों कैमरा डिपार्टमेंट में ऑब्वियसली आपको Realme की तरफ से काफी अच्छी कैमरा क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। उसके साथ ही अगर आप फाइनली बात करें दोस्तों इस डिवाइस के प्राइसिंग और launch date के बारे में, तो Realme 7 Pro की स्टार्टिंग प्राइस आपको डेफिनेटली थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिल सकती है, क्योंकि जीएसटी के हाइक की वजह से आपको इस डिवाइस का प्राइस कम से कम 16 से लेकर अठारह हज़ार रुपये के करीबन बेस वेरिएंट का देखने को मिलेगा, जिसमें कि आपको सिक्स जी बी रैम के साथ सिक्सटी फोर जी बी का इंटरनल स्टोरेज आराम से देखने को मिलेगा। उसके साथ ही अगर फाइनली बात करें इस डिवाइस के launch date के बारे में, तो Realme 7 सीरीज को Realme अगस्त से लेकर सितंबर के महीने के बीच में लॉन्च कर सकती है और आपको इस स्मार्टफोन के बारे में जो ऑफिशियल कंफर्मेशन है वो भी बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा। तो बस आज के बस इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो like the video, hit the subscribe button and finally thanks for watching.